Jai Hind, मैं हूं अजय, आप देख रहे हैं PVC और WPC chaukhat। तो PVC WPC chaukhat में क्या अंतर होता है, सारी डिटेल बातें मैं आपसे शेयर करूंगा इस video में। मैं फर्नीचर जुड़ी सारी नॉलेज देता रहता हूं, फर्नीचर का वर्क भी करवाता हूं। अगर आप चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। WPC का जो मतलब होता है वो वुड और प्लास्टिक दोनों को कंबाइन करके, यानी कि वुड और प्लास्टिक का मिक्सचर करके WPC को बनाया जाता है। और जो PVC होता है ये थर्मोप्लास्टिक होती है, थर्मोप्लास्टिक की मदद से PVC डोर फ्रेम को बनाया जाता है। I think आप लोग सिंपल सी भाषा में समझ चुके होंगे WPC PVC को कैसे बनाया जाता है। ज़्यादा डीपली मैं जाऊंगा नहीं, मैं मुद्दे की बात करता हूँ। PVC WPC market में आपको डोर फ्रेम या बोर्ड मिलते हैं, वो इसलिए मिलते हैं कि भाई देखो PVC में दिक्कत ये समय में ये आ जाती है कि जो पेच कसते हैं वहाँ से पेच अपने ढीले होने लगते हैं। अगर हाई डेंसिटी का है तो दिक्कत नहीं आती इतनी जल्दी, अगर लो डेंसिटी का PVC Board या PVC डोर फ्रेम आपका है तो उसमें दिक्कत आ जाती है। तो मैं डेंसिटी भी चेक करके आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं आप, PVC और WPC इन दोनों में कितना अंतर है, कितना फ़र्क है, और वेट में भी फ़र्क है और क्वालिटी में भी फ़र्क है। बट ऐसा नहीं है, WPC भी बेस्ट है और PVC भी बेस्ट है, ऐसी बात नहीं है। अगर हाई डेंसिटी PVC लेते हैं तो WPC से उसकी डेंसिटी कम तो रहती है, बट वो ठीक होता है, ऐसी बात नहीं है। तो WPC PVC दोनों में अंतर आपको दिखाई दे रहा होगा साफ साफ। WPC में जो चोट लग रही है हथौड़ी से, उसकी जो डीपली है तो, तो कम है, इसलिए कम है क्योंकि वो हाई डेंसिटी है। और PVC में देख सकते हैं इनमें जो डीप है वो इससे ज़्यादा है। तो PVC भी बेस्ट है, ऐसी बात नहीं है, but WPC door frame best है, WPC board best होते हैं, इसलिए होते हैं क्योंकि भाई उनकी डेंसिटी ज़्यादा होती है। WPC या PVC डोर फ्रेम लेते समय या बोर्ड लेते समय आपको हाई डेंसिटी में PVC में लेना है और अपर डेंसिटी में WPC में भी लेना है। लो डेंसिटी में PVC या WPC में से कोई भी प्रोडक्ट मत लीजिएगा, अपर डेंसिटी का लीजिएगा तो बेस्ट रहेगा आपके लिए। तो ऐसी नॉलेजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए Jai Hind जय भारत।